नमस्कार, बेलकम टू CS प्रोफिशनल योटूप चैनल, फ्रेंड इस वीडियो में, ICSI शाइट से रिलेटेड, कौन-कौन सी लिंक अपने मुवाल में, अपने डेस्टॉप में, लेट्टॉप में रखना है, उसके बारे में मैं बताऊँगा, देखें, टोटल करिप-करिफ सेवन लिंक, सेवन लिंक, ICSI का आपको अपने मुवाल में रखना जरूरी चाहिए, तो वो कौन-कौन सी सेवन लिंक है, और उस लिंक से क्या-क्या बेनिफीट मिलेगा, तो इसके बारे में मैं वो सेवन लिंक बता रहा हूँ, जो कि मिन्डेट्री आपको रखना चाहिए तो चलिए, लिंक देखते हैं, कौन-कौन से लिंक रखना है, नाव, वन वाई वन लिंक को डिस्कस करते हैं, फर्स्ट लिंक, ICSI Home, दिख रहा है आपे, ICSI Home, तो ICSI Home में ये डिस्टॉप में आपको दिखेगा, आपके स्क्रीन पर कुछ इस तरह से दिखेगा, आपको क्या जो दिख रहा है, इस पर क्लिक करना है, उसके बाद, Add to Home Screen, Add to Home Screen पर क्लिक किजिए, और Add कर दीजिए, तो ये आपका Home Screen पर चलाएगा, देखेगे, एक पहले से था, और एक आप आ गया है, तो ठीक है, तो चलिए, एक को रिमूब कर देते हैं, तो यहां से रिमूब कर दि यह, सेकेंड जो लिंक आपके पास होनी चाहिए, आपके मोबाइल में, ICSI, What's News ICSI, ठीक है, इस पर क्लिक करके देखते हैं, क्या है, तो यह सवी, नोटिफिकेशन वगेरा, आपको यहां से मिलेगा, देख रहे हैं, यह सवी, Call for Article, यह सवी, नोटिफिकेशन, आप यहां से easily देख सकते हैं, तो दो site और जो site एजो link है, इसी तरह add कर देना है, right hand side, top corner में जो three dots दिख रहा है, इस पर क्लिक करना है, और यहां देखिए, add to home screen इस पर क्लिक करना है, और add कर देना है, तो आपके screen पर दिख जाएगा, यहाँ दिख रहा है एक यहाँ था और एक यहाँ दिख रहा है ठीक है तो इसको भी रिमूव कर देते हैं दो लिंक में ने बता दिया थाड लिंक असमास लोगिन का यहाँ पे दिख रहा है असमास लोगिन इस पर क्लिक करके देखते हैं इससे क्या होगा असमास लोगिन में जो आप form वगेरा फिल करते हैं तो form वगेरा फिल यहां से किया जाता है registration, number इसमें डालना है password डालना है, verification code डालकर submit कर देना है आपका पूरे detail खुल जाएगा उसमें address, signature, photo वगेरा आपका mark sheet हर चीज इसी site से खुलेगा इसी link से खुलेगा तो इसको भी इसी तरह add कर देना है and fourth, login ICSI application इस link को अगर आप रखते हैं इससे benefit होगा अगर आप training करते हैं किसी भी परकार का training 30 day training जो 15 day e-mode और 15 days classroom training होता है प्लस और भी training होता है तो किसी भी परकार के training का registration इस site इस portal पे होगा तो इस link को भी आपके पास होना चाहिए आपके mobile में होना चाहिए एक बात में बता दूँ कि सभी link वीडियो के description box में में डाल दूँगा वहां से आप add कर लेना एक बार फिर से बता दूँ add कैसे करना है top right hand side 3 dot पे click करना है add to home screen and add कर देना है ठीक है तो यह five link में ने बता दिया अब six link पे चलते है ICSI study material study materials related ए लिंक आपके mobile में होना चाहिए देखे direct इस link पर click करेंगे तो study material आपके fast रहेगा तो ज़्यादा इदर उदर google पे search करने की कोई जरूरत ही नहीं है देखे सभी study material आपको मिल जाएगा module 1, module 2 यह professional CS executive से लेकर CS professional and सभी मिल जाएगा ठीक है तो इस link को भी add कर लेना है and seven sorry six link आपको add करना है ICSI guideline answer तो a link ICSI guideline answer वाला यहाँ पर आपको answer seat वो मिल जाएगा जो exam हुआ है जिसे जून 2021 में exam हुआ है तो इसको executive module 1, module 2, professional module 1, 2, 3 and executive new syllabus module 1, module 2 मान लिए जाए कि professional module 1 का open करके देखते हैं तो देखिए क्या आता है तो यहाँ पर आपको दिख रहा है guideline answer professional program new syllabus module 1 और जो answer है ICSI का suggested answer है तो यह question रहा इसका answer रहा जिसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे है तो यह link भी आपके mobile में आपके laptop में होना चाहिए and 7 link की बात करते हैं तो previous year question प्रिवियस year question वाले link भी तो होना चाहिए यहाँ पर click किजिए देखे प्रिवियस year question आपको दिख रहा है जितना भी exam हुआ है सभी का यहाँ पर मिल जाएगा old syllabus new syllabus executive professional foundation सभी मिल जाएगा 2020 और चलिए तो यह 20 link आपके mobile laptop में होना चाहिए and last आपके अपने mobile laptop में जो link add करके रखना है अगर आप 15 day e mode training करना चाह रहे हैं आपने registration करवा लिया है तो कौन से site पर 15 day e mode training होता है उस site को में बता रहा हूँ उस site का नाम है tcsion digital learning यह दिख रहा है तो इस site को अपने mobile में add कर लेना है अपने laptop में add कर लेना है और यहाँ पर accept all cookies बोल रहा है इसको all cookies को accept कर लेना है तब ही खुलेगा वरना problem आए जाएगा ठीक है तो इस service site को add करके रखना है अपने mobile में laptop में और mobile में add कर इससे करना है तो 3.add to home screen and add ठीक है आशा करना हूँ इस वीडियो से आपको कुछ benefit पहुचा होगा अगर आपको कुछ benefit मिला तो वीडियो को like किजिए share किजिए अपने दोस्तों के वीच अगर channel पर आप new हैं तो subscribe कर लिजे और हाँ अगर cs executive के हैं तो पक्के इस channel को subscribe करके रखिए क्योंकि मैं cs executive paper 5 से related paper 5 आपको पता है ना कौन सा है corporate and management accounting corporate and management accounting से related most important important content को upload कर रहा हूँ तो इस channel को subscribe करके रखिए तो आज के लिए इतना है इस video में इतना है thank you so much वाय वाय टेक केर जैहिन जै भारत